नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज का वीडियो जो है वो मेरे एक फॉलोअर हैं विक्रम, और वो मुझे अक्सर मैसेज करते हैं और मेरी टीम को भी मैसेज करते हैं कि चाइना के बारे में बताइए और चाइना भारत पे कब अटैक करेगा। मैं अक्सर लोगों से बोलता हूँ कि ये जो विश्व युद्ध थर्ड वर्ल्ड वॉर की जो बात, बात हम लोग करते हैं, मैंने अक्सर बोला है कि ये जो वॉर शुरू होगा भारत पाकिस्तान बॉर्डर से शुरू होगा। मैंने हर बार बोला है क्योंकि वो कॉम्बिनेशन वहीं पे निकल के आएगा, स्टार्टिंग पॉइंट वहीं से आएगा। और जब ये वॉर शुरू होगी तो उसमें कहीं ना कहीं चाइना और ये मुस्लिम कंट्रीज होंगी, एक होंगी भारत पे अटैक करने के लिए। ये भविष्य मालिका में भी कहा गया है, लेकिन भविष्य मालिका के पहले हम लोगों ने कैलकुलेट किया था कि कैसे ये काम शुरू होगा। लेकिन आप देखिए कि पाकिस्तान की हालत ख़राब हो गई और वो उसकी हालत जो इस समय फाइनेंशियली बहुत वीक और खाने पीने के लिए भी कुछ नहीं है। हमारे यहाँ गांव में एक कहावत है ना, घर में नहीं दाना और अम्मा चली बुलाने से कुछ कहावत है। तो उनकी स्थिति बहुत ख़राब, श्रीलंका की हालत बहुत ख़राब। तो ये जो पीरियड निकल गया, ये पीरियड जो था बेसिकली मैं कह सकता हूँ कि वर्ल्ड वॉर को उसने कहीं ना कहीं होल्ड किया हुआ था और कहीं ना कहीं डिप्लोमेसी जो थी इंडिया की वो बहुत अच्छी काम कर रही थी और जिसके कारण हम बचे रहे इस एरिए से। लेकिन नॉर्थ ईस्ट में चलता रहा। और इंटरनली यदि मैं कहूँ तो इंटरनली जो मैंने अक्सर बोला है सिविल वॉर के लिए, तो वो कहीं ना कहीं वो चल रहा था। नॉर्थ ईस्ट और चाइना जुड़े हुए हैं तो कहीं ना कहीं उनका इन्फ्लुएंस रहता है। मैं अक्सर प्रार्थना करता हूँ कि ये प्रिडिक्शन गलत हो जाए World War 3 की, क्योंकि जब, जब ये World War 3 स्टार्ट हो जाएगा तो वो इतना भयानक होगा, इतना भयानक होगा कि आप ये मान के चलिए कि रूह कांप जाएगी। और ये जितने भी न्यूक्लियर बम रखे हुए हैं लोगों के पास, ये ड्राइंग रूम में सजाने के लिए नहीं है, वो आगे चल के छोड़े जाएंगे। तो ये लोग जो मुझसे पूछते हैं World War 3 कब शुरू होगा, कब शुरू होगा, या भविष्य मालिका की भविष्यवाणियाँ आती हैं कि अब ये होगा, अब ये होगा, चाइना यहाँ पे करेगा, वो करेगा। मैं आप, मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ, स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल रहा हूँ कि यदि ये वॉर हुआ तो इतना भयानक होगा कि आप भी बचोगे या मैं भी बचूंगा, इसके कोई गारंटी नहीं है, बट इतना खतरनाक होगा। और भारत के जो विदेश मंत्री हैं उन्होंने भी एक बार कहा था कि हमारे चाइना से संबंध अच्छे नहीं हैं। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूं कि जब जब चाइना को लेके मैंने कोई प्रिडिक्शन की है तो बाद में मुझे इनपुट आ जाता था कि कहाँ कहाँ वो चर्चा चल रही है उसकी, ये मुझे पता चल जाता था और बहुत ही टॉप लेवल पे कभी कभी खुशी भी होती थी। तो चाइना को समझना बहुत ज़रूरी है। चाइना की कुंडली जो है एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास की हम लोग लेके चलते हैं मुंडन astrology में। मकर लग्न की कुंडली है और लग्न में चंद्रमा बैठा हुआ है, तो मकर लग्न, लग्न में चंद्रमा, दूसरा घर खाली, तीसरे में राहु, राहु जरा स्ट्रांग बनाता है, चौथा पांचवा छठा घर खाली, सातवें घर में मंगल नीच का जो लग्न को देखता है, तो मतलब चंद्रमा और मंगल आमने सामने है। और आठवें घर में शनि, सिंह राशि में शनि है, मतलब लग्न का स्वामी आठवें घर में गया सिंह राशि में, नौवें घर में केतु, बुध, सूर्य, बुध वक्री, दसवें घर में वीनस जो दिख रहा है ग्लैमर और सब कुछ तरक्की तरक्की, ग्यारहवां घर खाली और बारहवें घर में गुरु, बारहवें घर का गुरु भी अच्छे फल देता है। तो इस कंट्री ने बहुत राइज किया। लेकिन यहाँ की इसकी मेंटलिटी को यदि आप पकड़ेंगे तो शनि आठवें घर में सिंह राशि में बैठा हुआ है और इस शनि में चंद्रमा का प्रभाव है। चंद्रमा सातवें घर का मालिक होके लग्न में चला गया, शनि के राशि में चला गया। तो ये जो कुंडली बनती है वर्गोत्तम नवांश, मतलब नवांश कुंडली का लग्न भी मेष लग्न है। तो यदि हम इस शनि को नवांश कुंडली में जाके देखें तो छठे घर में बैठ गया। तो मतलब क्या है कि कुछ लोगों की आदत होती है उंगली करने की। यहाँ पे उंगली करने का मतलब ये होता है कि डिस्टर्ब करना। उनकी फॉरेन पॉलिसी ऐसी है कि पड़ोसियों को डिस्टर्ब करना, जैसे कहते हैं ना, कुत्ते को रोटी फेंकी, कुत्ते ने रोटी खाई, फिर दूसरी रोटी फेंक के उसको पास बुलाया और बाद में गले में हेंगा डाल दिया। तो ये अपने नेबर के साथ करता है। ये काम आप देखिए पाकिस्तान के साथ भी किया, बांग्लादेश के साथ भी, श्रीलंका के साथ भी, हर कंट्री के साथ भी आप देखिए कहीं ना कहीं उनका चलता है। कारण क्या है, उनको क्या चाहिए, पावर चाहिए, एरिया और बड़ा करना है। तो हमारी जो डिप्लोमेसी है वो ऐसी होनी चाहिए कि हम वॉर से जितना हो सके उतना दूरी रहें, इतना मैं समझता हूँ। क्योंकि यदि ये वॉर अपने पीक में आया, थर्ड वर्ल्ड वॉर, क्योंकि ये महाभारत की जो काल की जो स्थितियां ये बनी हुई हैं ये 2028 तक बनी हुई हैं। तो इस समय जितना हो सके, क्योंकि हमारे देश में पॉपुलेशन का लोड, हमारे अंदर काफ़ी समस्याएं हैं और हमारे यहाँ जो जातिवाद है, हमारे यहाँ जो सिस्टम है पूरा करप्शन का, वो इतना ज़्यादा है कि मैं आपको बता नहीं सकता, वो आप लोग मुझसे बेहतर जानते होंगे। तो ये जो स्थिति होती है, यदि ये वॉर हो गया तो अब हम देखते हैं हम उसके नेबर कंट्री है, तो नेबर कंट्री का हाल क्या करेगा। थर्ड लॉर्ड चला गया बारहवें घर में, गुरु है उसके वहाँ पे राहु बैठा हुआ, गुरु बारहवें घर में चला गया। तो इनका जो, इनको तो जो है आप डिप्लोमेसी से संभाल के चलिए, बहुत अच्छा है, वो आपके भले के लिए है। यदि वॉर हो गया तो यदि मैं भारत की कुंडली देखूं तो भारत की कुंडली का लग्न है वृष लग्न, और इनकी कुंडली में वो पांचवें घर में है और पांचवें घर का स्वामी दसवें घर में बैठा हुआ। यदि हम डिप्लोमेटिकली चलें तो हम काफ़ी हद तक एक अच्छे वो कर सकते हैं। लेकिन एक बात बताऊं, बुध वक्री है और बुध जो होता है, वाणी जो होती है, कथनी और करनी में फ़र्क होता है, हम उन पे विश्वास नहीं कर सकते। तो क्या करना चाहिए, हमें अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। और हम कब स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं? हम जब स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं जब हम अपने कंट्री के अंदर से जाति पात का विवाद ख़त्म करेंगे, हिंदू मुस्लिम का विवाद ख़त्म करेंगे, हिंदू जो बटा हुआ है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, आदिवासी, ओबीसी, अब पता नहीं क्या क्या, जब तक ये बटा रहेगा आप ये मान के चलिए वो होता रहेगा। और ये कभी एक नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि हमारा पॉलिटिकल सिस्टम, हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसने पूरा सत्यानाश कर रखा है। तो मैं विक्रम भाई आपको ये बताना चाहता हूँ कि अंदर जो गड़बड़ घोटाला है, कुंडली के हिसाब से उसको मिक्स कर दूं तो आप ये मान के चलिए कि क्या कॉकटेल बनेगा, हम सोच नहीं सकते। इसलिए मैं इसको ज़्यादा तोल नहीं दूंगा। World War 3 होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि जितना कम से कम विनाश हो उतना अच्छा हो, क्योंकि भविष्य मालिका के अनुसार चौंसठ करोड़ लोग बचेंगे और ये चौंसठ करोड़ बचेंगे तो आप सोचिए कितने लोग मरेंगे। हालांकि मैं एक बात बताऊं, ऐसी बहुत सी बातें बीच बीच में और भी आई और ख़त्म हो गई, कुछ नहीं हुआ। लेकिन अभी जो ये माहौल बना हुआ है, मैं किसी बुक के आधार पर नहीं बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि महाभारत के युद्ध के समय जो स्थितियाँ थी वो बनी हुई हैं और इसका पीछे साइंटिफिक रीजन है। इंग्लैंड में मेरे दोस्त हैं, डॉक्टर हैं, एमबीबीएस डॉक्टर हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छा रिसर्च किया हुआ है और उन्होंने एक बहुत अच्छा डायग्राम भी बनाया है जो मैंने देखा।
एक्सलेंट कि कब कब कौन कौन से वेपन्स यूज किए गए, किस नक्षत्र में यूज किए गए, कब क्या माहौल था, इन सब का जब हम समावेश करते हैं तो हम समझते हैं कि World War 3 के सामने हम खड़े हैं। लेकिन हर आदमी चाहेगा कि नहीं हो, क्योंकि यूक्रेन का जो हाल हुआ वो आप देख सकते हैं। तो विक्रम जी को ये बात समझ में आ गई होगी, चाइना पे हम ट्रस्ट नहीं कर सकते, उसके लिए हमें अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा और हमें अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है तो बहुत कुछ चीज़ें स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेंगी, जातिवाद को ख़त्म करना पड़ेगा, भाई भतीजावाद को ख़त्म करना पड़ेगा, तब जाके हम कहीं उसके टक्कर में खड़े हो सकते हैं, नहीं तो हमारी क्या दुर्गति होगी हम सोच नहीं सकते हैं। नमस्कार।